है वो सबसे ज्यादा फोकस रखने वाले हैं चौथे घर में। तो Libra वालों के लिए जो अरुदा लगने वाले हैं, सबसे ज्यादा फोकस जो थ्रू ईयर रहने वाला है वो मकर साइन जहां पड़ रही है चौथे घर में वहां है। अभी चौथा घर है क्या जी? चौथा घर मैंने बाकी तो मम्मी मम्मी सब बता दिया। अब बात करते हैं जो अपने पॉलिटिशियन लोग हैं, क्योंकि इलेक्शन का टाइम आ रहा है, तो आपको गद्दी मिलेगी। जुपिटर का नाइन्थ एस्पेक्ट है, धर्मा फॉलो करें, सेट ऑफ रूल्स फॉलो करें, पब्लिक के बीच में जाएं, ईमानदारी से बात करें। दूसरा हाउस अगर अफ्लिक्टेड नहीं है तो आप विजयी होकर लौटेंगे, अफ्लिक्टेड है तो, तो मतलब तो। नमस्कार दोस्तों, welcome to Venus Astro. Venus Astro में आपका स्वागत है। Jupiter transit सीरीज में आज हम लोग Libra साइन की बात करेंगे, और साइन इसलिए क्योंकि आ, मैं अरुदा लग्ना की बात करता हूँ। तो अगर आपका अरुदा लग्ना Libra में पड़ रहा हो तो ये आपके लिए, ऐसे आप राशि और लग्न से भी देख सकते हैं। लग्न से आपको पता चलेगा कि बॉडी के लिए क्या, आप जनरली लग्न से हम लोग देखते हैं अगर कोई एक्सीडेंट ऑक्सीडेंट की बात होती है, या फिर मून से भी पीड़ा अगर एक्सट्रीम दिख रही है तो फिर आप देख सकते हैं कि कहाँ उसका असर हो रहा है। लेकिन अरुदा लग्ना से आपको एंड रिजल्ट पता चलता है। तो आप देखें कि अरुदा लग्ना से, अगर अरुदा लग्ना आपका Libra साइन में है तो ये आपके लिए है, खास करके जो रिजल्ट मैं बताने जा रहा हूँ एंड रिजल्ट आपको वो अगले एक साल में मिलेगा। देखिए एट्थ हाउस से Jupiter transit कर रहा है। जुपिटर का एट्थ हाउस का ट्रांजिट जनरली शास्त्र में ये कहा गया है कि बेनिफिट जब यहाँ जाएंगे तो बहुत बढ़िया नहीं है। ये तब की बात थी जब महर्षि पराशर ने लिखा था, लेकिन आज के डेट में आप अगर इसको इंटरप्रेट करेंगे ढंग से तो पता चलेगा कि जुपिटर जब वो एट्थ हाउस से जा रहे हैं तो अपनी तीन दृष्टियां अलग अलग जगह पे डाल रहे हैं और उसका अपना एक मतलब है। जैसे पहली बात, आठवें से जा रहे हैं, चीजों को वहां बड़ा करेंगे। अब इसका मतलब क्या है? देखिए वो हिडन प्लेस है। हिडन प्लेस पे आपको बहुत सारी ऐसी बीमारी है जो हिडन थी, अभी जुपिटर उसको बाहर लेकर के आएंगे, क्योंकि उनका काम है चीजों को ठीक करना। क्योंकि सामने दूसरे घर में जो आपका मार्केश स्थान है, मार्का स्थान है, अगर मान लीजिए ऐसी बीमारी चल रही थी जिससे आपको भय थी कि नहीं भाई मेरे को कुछ हो सकता है, तो जुपिटर एट्थ में बैठ के उस बीमारी को पहले बाहर लाएंगे, तो उसका उसके बाद उसका इलाज होगा। जुपिटर एट्थ में जा रहे हैं Libra वाले, आप पढ़ने जा रहे हैं एस्ट्रोलॉजी, अकल्ट साइंस। सिर्फ अकल्ट ही नहीं, आप रिसर्च में टाइम इन्वेस्ट करेंगे, आप अदर्स मनी को लेकर के आप हो सकता है बैंकिंग में, इंश्योरेंस में, रिसर्च में, इंजीनियरिंग में, डॉक्टरी में, जो पढ़ाई आप पढ़ रहे हैं या जो पढ़ने की सोच रहे हैं उसमें आप इन्वेस्टमेंट शुरू कर देंगे, टाइम इन्वेस्टमेंट। ये आपके लिए बहुत अच्छा टाइम है क्योंकि जुपिटर एट से जा रहे हैं। जो भी हिडन, जो इस तरह के जो साइंस हैं जिसमें आपको डिस्कवर करने की जरूरत है, जिसमें ज्यादा इन्वेस्टमेंट आपका जो हिडन है, सूत्रों को डिकोड करने वाली बात है, गुरु खुद वहां जा रहे हैं, ये इंडिकेट कर रहे हैं कि आप अपना मैक्सिमम टाइम वहां इन्वेस्ट करने वाले हैं ऐसी चीजों को पढ़ने के लिए।
जुपिटर, अच्छा ये पिताजी आपकी तबीयत खराब थी मान लीजिए, अब वो एट से तो पिताजी हॉस्पिटल में अगर थे तो वो बाहर आ जाएंगे, जुपिटर गए उनसे ट्वेल्थ जा रहे हैं, ये भी दिखा रहा है आपके पिताजी फॉरेन ट्रैवल कर सकते हैं। माता जी इसलिए फिफ्थ है, आपकी माता जी जो है वो प-, अगले एक साल तक एकदम पावर में रहेंगी, घर पे पावर अथॉरिटी उन्हीं के हाथ में रहने वाली है। हो सकता है पिताजी विदेश चल जाएं तो रहिए माता जी के पास है, ना भी जाएं तो भी माता जी के पास पावर जो है शिफ्ट होने वाली है। जो आपके स्पाउस, आपके स्पाउस की जो, आ, मार का स्थान है, अगर उनको कोई दिक्कत थी तो उससे वो बाहर आ जाएंगे, जुपिटर उनको बाहर लेकर के आएंगे। और सबसे बड़ी बात उससे ज्यादा क्या है कि उनके लिए वेल्थ एक्युमुलेशन का टाइम है, आपके स्पाउस के लिए फैंटास्टिक टाइम है, क्योंकि उनके लिए सेकंड हाउस पड़ता है Taurus, और वहां से जा रहे हैं दूसरे गुरु। ये दो गुरु पैसा ही देते हैं, सेकंड हाउस में दोनों वेल्थ के कारक हो गए, तो उनके पास अपॉर्चुनिटी है इमेंस वेल्थ का। आपके पास क्या अपॉर्चुनिटी है? इनहेरिटेंस मिल जाएगा जी, इनहेरिटेंस के माध्यम से आपको पैसा मिलेगा। पैसा तो आपको मिलना है, आठवें घर का पैसा मिलना है, नो डाउट। आप अदर्स मनी को एक्सेस कर पाएंगे। बड़ा लोन चाहिए बिजनेस में इन्वेस्ट करने के लिए, क्योंकि आप बिजनेस में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं, जाइए अब आपको एक, एक मई के बाद आपको मिल जाएगा बड़ा लोन। आप अगर मान लीजिए बैंकिंग सेक्टर में हैं, आप इंश्योरेंस सेक्टर में हैं, आप ऐसे किसी सेक्टर में जहां दूसरे के पैसे को यूटिलाइज करते हैं, ये आपके लिए फैंटास्टिक टाइम है। इनहेरिटेंस का प्रॉब्लम चल रहा था वो सॉर्ट आउट हो जाएगा, अब आपको पैसा मिलने वाला है। क्यों प्रॉब्लम चल रहा था? क्योंकि दो छह दस के टाइम में आपके आए हुए थे केतुदेव, चीजों को कट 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 रहे थे, किचकिच चल रहा था घर में, आपको डर लग रहा था कि पता नहीं इनहेरिटेंस मिलेगा कि नहीं मिलेगा। केतु आपसे बैठे हुए थे, आपके अरुदा लग्न से बैठे हुए थे ट्वेल्थ में, आपका स्लीप डिस्टर्ब था, परेशान थे आप, इनसिक्योरिटी थी, क्या मिलेगी प्रॉपर्टी मेरे को पिताजी से या नहीं मिलेगी। इन सब जो इनसिक्योरिटी आपके अंदर चल रही थी इनहेरिटेंस को लेकर के, ऑल ऑफ अ सडन मई के बाद चीजें बदल जाएंगी। आप सोने भी अच्छा लगेंगे, आप meditation बहुत अच्छा करने लगेंगे। केतु ऐसे भी दे रहे थे meditation, अगर नहीं समझ में आया तो अब समझ लीजिए, आपको करने की जरूरत है। इनहेरिटेंस आपको मिल जाएगा, नो डाउट अबाउट इट। जब तक अंगूठा ऊपर दिखा रहा तब तक तो ठीक है बॉस, जिस दिन नीचे दिखा दिया और एडिट तो मैं करूंगा नहीं, खैर ठीक है। अच्छा मैं सबसे कम एडिट के साथ जाता हूँ, मुझे वो एडिट वेडिट करने में मजा ही नहीं आता है, लग रहा है जैसे क्लास में ही पढ़ा रहा हूँ। अब इनकी पांचवी दृष्टि देख लेते हैं। पांचवी दृष्टि जो है वो पड़ेगी विदेश के हाउस पे, आपके व्यय के हाउस पे। विदेश है, व्यय है, आपके पार्टनर की एंट्री है। केतु बैठे हुए थे, बहुत लोग डेटिंग वेटिंग का सोच रहे थे या शादी की बात सोच रहे थे। केतु ने कहा होल्ड करो, केतु डिले कर रहे थे। अब जुपिटर की जब दृष्टि पड़ेगी तो पार्टनर की एंट्री हो जाएगी।
लेकिन वो पार्टनर की एंट्री के साथ एक प्रॉब्लम क्या है कि हिडन डिजायर वाले हाउस में, अब उसमें आप मत लग जाइएगा, मैं आगाह कर दे रहा हूं, उसमें लगेंगे तो आपको दिक्कत हो जाएगी। क्यों? बारहवें से बारहवां पड़ता है, ग्यारहवां घर जहां सैटर्न की दृष्टि है, सातवीं दृष्टि, बेड प्लेजर के चक्कर में पड़ेंगे, वो सोशल सर्कल भी है, चीजें बाहर आ जाएंगी जब सूर्य की रोशनी पड़ेगी ट्रांजिट में, तो, तो संभल के रहिएगा। लेकिन पार्टनर की एंट्री होगी, शादी विवाह के लिए अच्छा टाइम है। अगर आप सोच रहे हैं, मान लीजिए अपनी लड़की लड़का जिसके लिए भी आप पार्टनर ढूंढ रहे हैं, अगर आप पेरेंट हैं या लोग अपने खुद डेटिंग वेटिंग के लिए ढूंढ रहे हैं, तो उनको एक अच्छा टाइम है। अगले एक साल तक आपको बढ़िया व्यक्ति, बढ़िया व्यक्ति से आपको मुलाकात हो सकती है। कंडीशन सिर्फ वहां एक ही है, क्योंकि जुपिटर का एस्पेक्ट है तो आपका एक्सपेक्टेशन होगा कि भाई बंदा नॉलेजेबल होना चाहिए, पढ़ा लिखा समझदार होना चाहिए। फिल्टर लगाइए, इतना मत लगा दीजिएगा कि रिजल्ट नो रिजल्ट फाउंड वाला कंडीशन हो जाए, तो उससे बचने की जरूरत है। पांचवें घर को बच्चे की तरह संभाल के रखते हैं, मैं बार बार कहता हूं, अगर ये कॉन्सेप्ट आप समझ जाएंगे तो आपको पता है कि पांचवें घर में बच्चे की तरह संभालने का मतलब क्या है। बारहवें में जो आप खर्च करते हैं उसको वो संभालेंगे। अब जुपिटर आपको कहने वाले हैं, फालतू का खर्च मत करो यार। इनकी दृष्टि चौथे घर पे भी है, नौवीं दृष्टि, बारहवां मूवमेंट दिखा रहा है, चौथा भी दिखा रहा है, तो क्या करेंगे भाई? घर बदल देंगे, नए घर में चले जाएंगे, नई गाड़ी ले लेंगे, मूवमेंट में आ जाएंगे, ट्रैवल करना, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करने लगेंगे। देखिएगा Libra वाले अचानक से जो है वो गाड़ी उठाए और चल दिए लंबे लंबे डिस्टेंस, वो दो दो हजार किलोमीटर ट्रैवल करके जा रहे हैं और घूम फिर करके आ रहे हैं। ठीक है, केतु है, बीच बीच में कट कट करेंगे, वो थोड़े ही छोड़ेंगे, लेकिन जुपिटर उनको कंट्रोल करेंगे। घर में रिनोवेशन आप कर सकते हैं, और रिनोवेशन जो है वो, अच्छा रिनोवेशन भी बड़ा स्टाइल से होने वाला है। ये नहीं होगा कि लाया और पेंट करा, करा दिया, कोई खड़ा होकर करा दिया। आप प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो करेंगे, क्योंकि नाइन्थ दृष्टि है वहां पे, नाइन्थ एस्पेक्ट है वहां पे, नौवीं दृष्टि है। क्या सब हिंदी इंग्लिश मिक्स हो गया है, मिसाल सनम न इधर के रहे ना उधर के रहे। तो नौवीं दृष्टि जो है वो सेट ऑफ रूल्स है। जब आदमी रेनोवेशन कराने जाएगा, पहले एजेंसी हायर करेगा, उससे बोलेगा चलो यार मैं आपको सब बना के दे दूं, क्या करोगे, कहाँ क्या कलर लगाओगे। एक होता है वो राहु वाला होता है, आया किसी से बात किया हुआ है, बोला यहाँ पेंट कर दो, यहाँ कर दो, खड़ा होकर सब बता दिया। केतु ट्राइन में, केतु डिटेलिंग में जाते हैं, और राहु की जो सॉरी जुपिटर की जो नौवीं दृष्टि है वो सेट ऑफ रूल्स दिखाती है। तो एक बंदा जो बैठ के डिटेल कर रहा है, रूल फॉलो कर रहा है, अब आपके घर का रिनोवेशन ऐसे होने वाला है। घर को लेकर के आप रूल डिफाइन करने वाले हैं, and this is not good. मैं आपको बता दूं कि ये आपके लिए अच्छा नहीं है। क्यों अच्छा नहीं है? क्योंकि जुपिटर की दृष्टि पड़ रही है तो आप वहां पे सबको घर में बोलेंगे यार इस रूल से चलो। लेकिन जो चौथे से ग्यारहवां पड़ता है वो दूसरा घर पड़ता है, स्कॉर्पियो साइन, वहां ऑलरेडी दो मैलेफिक की दृष्टि है, राहु और सैटर्न की। ठीक है, जुपिटर की पड़ेगी, जो वेल्थ निकल रहा था हाथ से वो थोड़ा थमेगा वो। देखिए कितना बढ़िया है। ट्वेल्थ में मैंने बोला कि व्यय को कंट्रोल करेंगे, दूसरा एक्युमुलेटेड वेल्थ जा रहा था तो उसको कंट्रोल करेंगे, तो ये भी आपका कंट्रोल हो जाएगा। लेकिन आपके चार्ट में अगर स्कॉर्पियो साइन या मार्स एफ्लिक्टेड है तो ये जो सेट ऑफ रूल्स आप बना रहे हैं घर पे, क्योंकि उसका हाउस ऑफ विश फुलफिलमेंट है, डिजायर फुलफिलमेंट है, जिस डिजायर के साथ ही आप बना रहे हैं वो फुलफिल नहीं होने जा रहा, क्योंकि जुपिटर का कंट्रीब्यूशन 33% का ही होने जा रहा है, बाकी तो 66% जो है, 1% राम भरोसे, 66% जो है वो सैटर्न और राहु के पास है। एक और मैलेफिक इन्फ्लुएंस, चाहे वो उसके लॉर्ड पे हो या हाउस पे हो जाए, आपका रूल बनाना आप ही के ऊपर भारी पड़ जाएगा। हो सकता है माता जी से कस के पड़ने वाली है आप, बी रेडी। बच्चे जो हैं टीनेज वाले वो तैयार रहें, ज्यादा रूल की बात कीजिएगा तो हो सकता है माता जी आपको, हम लोग कहते थे, ठिठा देंगी, ठीक है। तो ये उनकी नाइन्थ, जो नाइन्थ एस्पेक्ट है उसकी मैं बात कर रहा हूं। नाइन्थ एस्पेक्ट जो है वो बॉस दिखाता है। मतलब क्या है, अपनी माँ को ही आप बॉस समझ के, सेट ऑफ रूल गवर्नमेंट समझ के उनका पालन करने वाले हैं। ये दूसरा एस्पेक्ट है। अगर ये आप करते हैं तो आपकी सारी डिजायर फुलफिल होगी। अगर आप अदर वे राउंड जाते हैं और एफ्लिक्शन है तो नहीं होगी। आपके लाइफ में मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आने जा रहा है, वो भी सेकंड हाउस से रिलेटेड। अब सेकंड हाउस क्या है भाई? वेल्थ है, फैमिली है, आपकी स्पीच है। तो कहीं ऐसा ना हो कि कुछ ऐसा कर बैठिए, बोल बैठिए कि ट्रांसफॉर्मेशन का कारण वो बन जाए। बहुत लोग लड़ाई झगड़ा करते हैं, अब्यूसिव लैंग्वेज यूज करते हैं, दो चार महीना अंदर रह के आते हैं, तब उनको जीवन समझ में आता है। फूड का भी है, तामसिक भोजन, कुछ सड़ा गला खा लिया, हॉस्पिटल चले गए, तब जीवन का एहसास हुआ जीवन है क्या, तब उसके बाद सात्विक हो गए अचानक से। ऐसे तो सैटर्न का एस्पेक्ट है, सैटर्न का एस्पेक्ट कर रहा था फास्टिंग में रहो। जुपिटर जाएंगे, एनर्जी फूड वाली लेकर के जाएंगे, व्यक्ति अचानक से हो तो बड़ा करते हैं तो कहेंगे थोड़ा पेट बड़ा कर लो यार, क्योंकि दूसरा घर है ना, जो धन के कारक है उनका पेट बड़ा है, तो चलो तुम भी अपना पेट बड़ा खा खा के कर लो, वैसे ही बन जाओ तुम भी। बचने की जरूरत है। फैमिली की वजह से ट्रांसफॉर्मेशन आ सकता है। आपके घर में ऐसे भी अगर आप देखेंगे तो हो सकता है कि शायद बंटवारा वगैरह की बात चल रही हो, किचकिच चल रहा हो, थोड़ा ईज आउट करेंगे नो डाउट। अगर बेनिफिक इन्फ्लुएंस पहले से एक है और ये ऐड हो गया तो 50% हो गया, बैलेंस कर देंगे, चीजें आपके लिए स्मूथ हो जाएंगी। अब दोनों आप समझ लीजिए, अगर एट्थ स्कॉर्पियो साइन के ऊपर या उसके लॉर्ड के ऊपर मैलेफिक इन्फ्लुएंस है तो घर का जो बंटवारा या घर में जो प्रॉब्लम चल रही थी वो सॉर्ट आउट नहीं होगी और आपको इनहेरिटेंस नहीं मिलेगा। अकेला जुपिटर एट्थ में बैठ के नहीं कर पाएंगे, दूसरे का सपोर्ट उनको चाहिए। मैं हमेशा कहता हूं अपोजिट घर से सपोर्ट चाहिए। लेकिन आपने देखा कि नहीं यार बेनिफिक इन्फ्लुएंस है स्कॉर्पियो के ऊपर या मार्स के, मार्स जो है अच्छे कंडीशन में है, तब आप कह सकते हैं घर का मामला भी सुलझ जाएगा और इनहेरिटेंस भी आपको आठवें घर से मिल जाएगा। तो ये आपके लिए रिजल्ट होगा। लेकिन यही अगर आप अपने पूरे परिवार के चार्ट को रोटेट करके देखें तो आपके छोटे भाई बहन के लिए अगर मान लीजिए आपका दूसरा घर एफ्लिक्टेड है, हॉस्पिटल जा सकते हैं, अच्छे कंडीशन में विदेश जाएंगे। बड़े भाई बहन अगर अफ्लिक्टेड है, आप देखिए एक देख लिया कि छोटे भाई बहन जो है, छोटा भाई बहन वो हॉस्पिटल में है, तो आप कह सकते हैं बड़े भाई बहन का हाउस ऑफ हैप्पीनेस गया, खुश नहीं रह सकते हैं अगले एक साल तक।
पिताजी को लिए बोल दीजिए कि इनको भाई रोग होने वाला है, माताजी का जो गेन है वो खत्म होने वाला है। यही पॉजिटिव हो गया तो आप सब उलट देंगे। आपने किसी क्ला-, कोई क्लाइंट से पूछा कि भाई बताओ तुम्हारे छोटे भाई के क्या हालत है, मान लीजिए चार पांच महीने बाद ऐसी बातचीत के क्रम में आपने किसी दोस्त से पूछा, बोला बहुत बढ़िया है, अभी तो गया विदेश। बोल दो यार बड़े भाई भी बड़े खुश हैं, पिताजी को भी लोन वोन चाहिए तो मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, और माताजी भी अच्छा गेन कर रही है। और मान लीजिए कि उस उम्र में है जब बच्चा जो है वो काम वाम करने वाला है, तो आपके बच्चे का तो काम बहुत बढ़िया चल रहा होगा मेरे हिसाब से। करना क्या है, एक हाउस के रिजल्ट को देखा, पॉजिटिव है तो सब इधर से घूम करके पॉजिटिव हो गया। आप कह सकते हो यार कि अगर आप बिजनेस में हो, लोन के लिए चाह रहे हो तो अदर्स मनी आपको मिल जाएगा। कोई व्यक्ति आके बोला आपसे कि हाँ मैं सोच रहा हूँ बिजनेस के लिए लोन लेने के लिए लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, मिलेगा या नहीं मिलेगा। आपका एक सिंपल सा क्वेश्चन है। आपका छोटा वाला भाई उसने बोला विदेश में है, जस्ट अभी ट्रैवल करके गया है, या कह कह रहा है कि माता जी जो अच्छा गेन कर रही है, या बच्चे का जो पहले बच्चे का है काम धंधा बढ़िया चल रहा है, हाँ जी जाओ बिजनेस के नाम पे पैसा उठाना मिल जाएगा। ऐसे तो जुपिटर बैठे आपके नाम पे भी मिल जाएगा, लेकिन बिजनेस के नाम पे मिल जाएगा। मैं स्कॉर्पियो को पकड़ रहा हूँ और वो ट्रांसफॉर्मेशन आपको देगा। हो सकता है बिजनेस में आप अदर्स मनी लगाएं, आपको इन्वेस्टर मिल जाए, वो इन्वेस्टर भी दिखा रहा है, इन्वेस्टर मिल जाए और वहां से आपकी लाइफ पूरी की पूरी चेंज हो जाए। लेकिन पूरा ये अगर आप ट्रांजिट चार्ट बनाएंगे तो देखेंगे कि जुपिटर जो है वो मकर में है, नवांश में। अब वो मकर में जो है वो सबसे ज्यादा फोकस रखने वाले हैं चौथे घर में। तो Libra वालों के लिए जो अरुदा लगने वाले हैं, सबसे ज्यादा फोकस जो थ्रू ईयर रहने वाला है वो मकर साइन जहां पड़ रही है चौथे घर में वहां है। अभी चौथा घर है क्या जी? तो चौथा घर मैंने बाकी तो मम्मी मम्मी सब बता दिया। अब बात करते हैं जो अपने पॉलिटिशियन लोग हैं, क्योंकि इलेक्शन का टाइम आ रहा है, तो आपको गद्दी मिलेगी। जुपिटर का नाइन्थ एस्पेक्ट है, धर्मा फॉलो करें, सेट ऑफ रूल्स फॉलो करें, पब्लिक के बीच में जाएं, ईमानदारी से बात करें। दूसरा हाउस अगर एफ्लिक्टेड नहीं है तो आप विजयी होकर लौटेंगे, एफ्लिक्टेड है तो, तो मतलब तो ऐसे आप देखते हैं कि रिजल्ट क्या होगा। आप अपने पिताजी के लिए देख सकते हैं कि भाई उनका जो है तबीयत खराब है, तब पहले से तबीयत खराब चल रही थी तो अब थोड़ी वो प्रोग्रेस होगी। जो लोग नौकरी पेशा लोग हैं उनके पास वेल्थ एक्युमुलेशन, क्यों नौकरी पेशा लोगों के लिए मैं बोल रहा हूं, क्योंकि अगर आप देखें तो छह नंबर से आप सर्विस देते हैं और उसके ट्राइन में ही स्कॉर्पियो साइन। अगर स्कॉर्पियो की स्थिति अच्छी है सारे एस्पेक्ट के बाद तो आपको लाभ मिलने वाला, बॉस से संबंध अच्छा रहेगा, प्रमोशन वगैरह हो जाएगा, उसके लिए कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो लोग बिजनेस में हैं उनके लिए मैंने बताया उनको अदर्स मनी का एक्सेस होगा, वो लोन ले सकते हैं।
माता जी के लिए मैंने बता दी, उनके लिए गेन है। पिताजी के लिए ऋण रोग शत्रु वाला हाउस है, अच्छा है बुरा जो है वो आप उसको एनालिसिस कर लेंगे, कितना मेलेफिक कितना बेनिफिक है। लेकिन एक चीज तो तय है Libra वालों कि आप अपनी एनर्जी को एट्थ हाउस में इन्वेस्ट करें। This is the best time. Occult पढ़ना हो अकल्ट पढ़िए, रिसर्च करना हो रिसर्च करिए, बैंक की नौकरी ढूंढ रहे हैं बैंक की नौकरी में जाइए, इंश्योरेंस का काम करना चाहते हैं, इंजीनियरिंग मेडिकल जो करना चाहते हैं, this one year is the opportunity for you. Problem कहाँ आएगी? राहु की दृष्टि जो है वो दसवें घर पे है, तो कर्म करते समय आपको एक भय रहेगा और ये भय आपके प्रारब्ध से आ रहा है, क्योंकि राहु बैठे हुए हैं पाइसिस साइन में, जो आपकी छठी साइन है, प्रारब्ध की राशि है, पूर्व पुण्य का सस्टेनेंस है। प्रारब्ध से ऐसी चीजों को एक्टिवेट कर रहे हैं जो आपको डरा के रख रहा है वर्क प्लेस। आपको डरने की जरूरत नहीं, एकदम क्लियर कट बता रहा हूं। क्यों? आप सिर्फ जुपिटर से ट्राइन ना पकड़ें, जुपिटर के एस्पेक्ट से भी आप ट्राइन पकड़ें। मैं इस घर में बैठा हूं और दूसरे घर पे मेरी दृष्टि है और उसको मैं अच्छा कर रहा हूं, तो उसका ट्राइन भी उसी तरह से उस पर असर आएगा। तो अगर उस ट्राइन को मैं पकड़ूंगा तो चार आठ बारह पे भी उसका असर रहेगा। तो ये जो भय है वो आपका कम होने वाला। एनर्जी जो है चार्ट में एक प्लेनेट की तीन घर पे पड़े और एनर्जी खत्म हो जाए, ऐसा नहीं होता। जब आप ढंग से देखेंगे तो पता चलेगा कि चाहे वो पच्चीस परसेंट हो, पचास परसेंट हो, पचहत्तर परसेंट हो या सौ परसेंट हो, एक प्लेनेट की एनर्जी बारहों घरों पर रहती है। तभी तो आपको मिक्स रिजल्ट आता है। ये ब्लैक एंड व्हाइट तो है नहीं, ग्रे एरिया है, आपको समझने की जरूरत है। खैर मैं ईयर बता देता हूं, रनिंग ईयर किन के लिए अच्छा और किन के लिए ट्रांसफॉर्मेशनल है। रनिंग ईयर में बारह, सोलह, बीस, चौबीस, अट्ठाईस, बत्तीस, छत्तीस, चालीस, चौवालीस, अड़तालीस, बावन, छप्पन, साठ, चौसठ, अड़सठ, बहत्तर, अठहत्तर, अस्सी, बढ़ते चले जाइए। जिनका ये रनिंग ईयर है, पैसा बनाइए, इलेक्शन जीत के आइए, कोई दिक्कत नहीं है। मैं जो रनिंग ईयर बता रहा हूं ट्रांसफॉर्मेशन, उसमें दो बातें ध्यान रखनी है। अगर उस पर मैलेफिक इन्फ्लुएंस नहीं है स्कॉर्पियो पे या मार्स पीड़ित नहीं है, तो रिजल्ट ट्रांसफॉर्मेशन अच्छे तरीके से होगा, गद्दी मिल जाएगी, नौकरी मिल जाएगी, एजुकेशन सेक्टर में जा रहे हैं टीचर बन जाएंगे, जीवन लाइफ ही बदल जाएगा। अगर मैलेफिक इन्फ्लुएंस है या पीड़ा में है मार्स, तो कष्ट के साथ ट्रांसफॉर्मेशन आएगा। वो साल कौन कौन सा है? चौदह, छब्बीस, अड़तीस, पचास, बासठ, चौहत्तर। तो ये वो साल है जिसमें आपको तकलीफ हो सकती है। और तकलीफ किस लिए, चाहे वो सुख हो दुख हो, ये ट्रांसफॉर्मेशन लेके आएगा जो आपके लिए अच्छा है। क्योंकि इसके बाद जो ट्रांजिट होगा अगले साल, वो आपके ट्राइन से होगा। तो चाहे वो दुख के साथ ट्रांसफॉर्मेशन हो या सुख के साथ ट्रांसफॉर्मेशन हो, आपके ट्राइन को अगले साल वो देखने वाले, तो भाग्य तो ऐसे भी आपका खुलेगा। सो ट्रांसफॉर्मेशन जिस रूप में उसको एक्सेप्ट कीजिए। चलिए इसी के साथ विदा लेते हैं, फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। नमस्कार।